नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, ये लीजिए आज की डेट का एक और लेटर आप लोगों के लिए ले आए हैं पच्चीस आठ दो हज़ार बाईस। इसमें भी दोस्तों क्या कुछ बताया गया है आप लोगों को डिटेल से बता देते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट दो के तहत काम करने वाले सभी कर्मचारियों को दोस्तों kaushal rojgar nigam में डालने के आदेश आ गए हैं। इसी महीने में यानी कि अगस्त की 25 तारीख है तो अगस्त इकतीस अगस्त तक इसी महीने में टोटल कर्मचारियों को जो दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम के आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट दो के तहत ठेकेदार के थ्रू लगे हुए हैं उन सबको kaushal rojgar nigam में डाल दिया जाएगा पाँच छः दिन के अंदर अंदर। यहाँ पर ये आदेश दे दिए गए हैं, ठीक है। और यहाँ पर बताया गया है कि हार्ट्रॉन के थ्रू लगे हुए या फिर रिटायर्ड पर्सन है या फिर डायरेक्ट विभाग ने लगाए हैं, विभाग ने कौन से ने, दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम ने, तो वो kaushal rojgar nigam में नहीं जाएंगे, ठीक है। तो इतना ज़्यादा मतलब तेज गति से ये काम करना यहाँ पर यह बता रखा कि ताकि उनकी सितंबर की सैलरी संभवतः kaushal rojgar nigam ही डाल दे उनके अकाउंट में, ठीक है। अगर ये फिर भी बाई चांस नहीं हो पाता सारा काम, अक्टूबर की सैलरी तो आपका जो कॉन्ट्रैक्टर आपको नहीं देगा, ये बात यहाँ पर बोल रखी है। सितंबर की तो संभावना है भाई kaushal rojgar nigam देगा, अगर kaushal rojgar nigam नहीं देगा तो आपका कॉन्ट्रैक्ट देगा डेफिनेटली, लेकिन अक्टूबर की सैलरी आपका कॉन्ट्रैक्टर नहीं देगा, यहाँ पर यह बात स्पष्ट की हुई है। और साथ में यहाँ पर बताया गया है कि जो कैटेगरी बताई है, जैसे रिटायर्ड पर्सन है, ठीक है, हार्ट्रॉन के कर्मचारी हैं, उनको छोड़कर बाकी सभी कर्मचारियों को देखिए यहाँ पर completed within the month of August 2022, तो अगस्त 2022 तक उनका सारा का सारा डाटा पोर्ट कर दिया जाए, उनका सारा काम मतलब कंप्लीट कर लिया जाए, so that they may be able to get the salary of the month for the month of September 2022 through HKRNL, यानी कि ताकि वो अपनी सितंबर की सैलरी kaushal rojgar nigam के थ्रू ले सकें। तो यहाँ पर दोस्तों नया लेटर तेईस तारीख को ये उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम ने भी जारी किया था, वो भी आप लोगों को दिखा देते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह का लेटर तेईस तारीख को उत्तर हरियाणा बिजली वितरण ने जारी किया था और कुछ ऐसा ही लेटर अब दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम ने भी कर दिया है। उसके भी आउटसोर्सिंग कर्मचारी पार्ट दो के सभी kaushal rojgar nigam में डालने के आदेश आ गए हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये एक अपडेट आप लोगों के लिए थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड kaushal rojgar nigam से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.